Neeraj Chopra की जीत के बाद उनके घर Panipat में जश्न का माहौल है। नीरज के परिवार वालों से हमारे संवाददाता प्रदीप रेडू ने बातचीत भी की है। क्या कुछ कहना था परिवारजनों का और क्या कुछ इस रिपोर्ट में आप देखते हैं, देख लीजिए।
तो Neeraj Chopra ने एक बार फिर से विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में Silver Medal जीतकर इतिहास रचा है। परिवार में खुशी का माहौल है और इस वक्त आप देख सकते हैं जो परिवार की महिलाएं हैं वो यहाँ पर एक दूसरे को लड्डू खिला रही है। नीरज की माँ सरोज देवी यहाँ पर मौजूद है, नीरज का पूरा परिवार यहाँ पर मौजूद है और एक खुशी का माहौल है क्योंकि हम बातचीत करेंगे उसकी माँ से। सरोज देवी यहाँ पर मौजूद है, परिवार में एक तरह से खुशी का माहौल है। हम चलिए हम बातचीत करते हैं। क्या कहना चाहोगे जी, एक बार फिर से जिस तरह से गोल्ड जीता था उसके बाद फिर से देश को पूरा मौका दिया एक बार फिर से?
बहुत खुशी का माहौल है जी, खुशी है जी सारे देश को और सारे भारत को, सारे गांव में भी, सारे परिवार ने सब ने खुशी है जी।
जी जी। आगे किस तरह का प्लानिंग है, कोई शादी या नीरज आएगा कब कुछ?
ना जी, कोई शादी का मतलब नहीं, बाल तो खेलेगा जी।
कोई बात हुई थी आपकी इस मुकाबले से पहले, दस दिन पाँच दिन पहले?
हाँ, पंद्रह दिन पहले बात हुई थी।
क्या क्या कुछ बोला थे?
बोले थे जी बढ़िया प्रैक्टिस चल रही है और अच्छी तरह गेम करेंगे और बढ़िया खेलेंगे और मेडल ले आएंगे।
पिछली बार स्वागत काफी अच्छे तरीके से गांव में किया गया था, अब की बार कुछ क्या कुछ खास तैयारी रहेगी?
देखो जी, आओगा जी तैयारी करेंगे। पहली बार रह गया था, यूं मेडल आया, सिल्वर हो या गोल्ड हो, मेडल तो मेडल है जी, बहुत खुशी हो रही है।
अच्छा, आज नीरज ने जो पहला थ्रो फेंका वो फाउल हो गया था, उस वक्त के मैच दिख रहे थे, क्या लग रहा था आप शुरुआत से?
देखो जी, एक बार तो घबराहट सी हुई थी।
अच्छा, तो उम्मीद थी,
हाँ, तो दोबारा खेला, दोबारा लगी थी, बहुत खुशी हुई, हाँ।
खुशी हुई। तो नीरज की माँ सरोज देवी थे, उनके चाचा भीम चोपड़ा भी यहाँ पर मौजूद है, परिवार की महिलाएं भी। आप क्या कहना चाहोगे जो परिवार का लड़का पूरे विश्व में एक तरह से नाम किया?
हमारे बेटे ने ताई लागू और बहुत खुशी है। पहले भी चूरमा बना था, यही पहले वाली पार्टी चलेगी, इनका भी पूरी बाजा वो जगह।
अच्छा, इससे पहले आप लोग मैच देखते थे, ये Javelin Throw वगैरह जानते थे इसके बारे में?
हाँ, नहीं नहीं थी, मैं थी भी मारा ले आएगा ना जी, हम नहीं जाने थे।
ये मैच के बारे में जानते थे, जेवलिन भी कुछ नहीं जानते थे?
हैं।
आज कैसा लग रहा है?
आज बहुत खुशी हो रही, बहुत ऐसी खुशी सबके मना, मारा मारा बेटा नहीं, सब देश का बेटा।
तो देश का बेटा है, परिवार में खुशी का माहौल है। और नीरज के चाचा सुरेंद्र हमारे साथ मौजूद है। सुरेंद्र, क्या कहना चाहोगे जीत को लेकर? एक टोक्यो ओलंपिक में देश को झूमने का मौका दिया था और आज एक बार फिर से।
परमात्मा करे ये मौके बार बार और मिले, क्योंकि अभी कॉमनवेल्थ भी बाकी है और मुझे लगता है कि देश को यही चाहिए था, क्योंकि हर आदमी की जो उम्मीदें जुड़ी हैं नीरज से या और खिलाड़ियों से जो साथ में गए थे, कि अपना देश जहाँ जहाँ भी अभी पहुँच नहीं पाया है, जहाँ पे मेडल की श्रेणी में हम पीछे हैं, वहाँ पे हम लोग अपनी जीत दर्ज करा रहे हैं। तो ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है, पूरे देशवासियों के लिए फ़ख्र की बात है कि ये सिलसिला अब रुकना नहीं चाहिए। देखिए, मुझे लगता है कि नीरज कॉमनवेल्थ के बाद ही इंडिया में आएगा, ठीक है, और अभी उनका डायमंड लीग का भी फाइनल पेंडिंग है, तो उनके आने के बाद बिल्कुल वैसे ही धूमधाम से प्रोग्राम होगा, क्योंकि उनका होना ज़रूरी है।
उनके बगैर वो चीज़ उतनी रौनक नहीं दे पाती।
अच्छा, कुछ प्लेयर होते हैं गोल्ड जीतने के बाद फिर परफॉर्मेंस नहीं दे पाते, लेकिन नीरज कंटिन्यू टोक्यो में, उसके बाद इस वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में लगातार मतलब परफॉर्मेंस अच्छी दे रहा है, तो क्या कहना चाहिए?
देखिए नीरज से नीरज का मैं यही कहूँगा कि जब माइंड सेट हो जाता है ना, जिसका गोल क्लियर हो, जिसको पता हो कि मुझे पहुंचना कहाँ पे है, तो फिर उसको बार-बार नहीं बताया जाता कि अब आपको ये कर लो।
इसके पीछे
तो नीरज क्या है कि ओलंपिक के तुरंत बाद उसने नेक्स्ट गोल अपना सेट कर लिया था, इसलिए वो अगले ही महीने से बाहर ट्रेनिंग के लिए चला गया और फिर बेहतर से बेहतर अपना बेहतर करता रहा है। तो इसका मतलब है कि उसको नेक्स्ट भी पता है कि अगले रियो ओलंपिक में क्या होने वाला है।
मैच शुरू हुआ था उस वक्त फाउल हो गया था, तो क्या कुछ लगा था कि कुछ उम्मीद टूटी थी या फिर लगता था कि सेकंड सिल्वर आ जाएगा?
नहीं नहीं, उसको लेके कभी भी हमें संदेह ही नहीं पैदा होता। रीज़न बीइंग क्या है कि एज ए फैमिली हम लोगों को पता है कि अपने बच्चे के ऊपर हमें कितना विश्वास है। रही बात कि खिलाड़ी है, हो सकता है कि रिजल्ट वैसे ना आए, लेकिन वो हार और जीत का तालमेल फैमिली को भी साथ में रखना पड़ता है। तो नीरज को लेके यदि फाउल भी हुआ तो भी हमें इफ बट कुछ भी नहीं था, हमें पता था कि छः चांस मिलने हैं और ये छः चांस में अपना बेहतर करके ही आएगा।
तो नीरज के चाचा सुरेंद्र थे हमारे साथ, इनको इनको मालूम था कि नीरज परफॉर्मेंस अच्छी देगा और देश को एक बार फिर से गौरव का मौका देगा। अपने सहयोगी के साथ प्रदीप रेड्डू, Khabrain Abhi Tak, Panipat.